नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 14 अप्रैल दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। एसआई पेपर लीक केस में धुआंधार बल्लेबाजी कर रही एसओजी को आखिर कोर्ट के एक आदेश के बाद बैकफुट पर आना पड़ा है। कोर्ट ने 11 ट्रेनी थानेदारों को जमानत दे दी है, उनमें इंटरव्यू क्वीन मंजू भी शामिल है। अब एसओजी पूरे केस पर मंथन कर खुद कोर्ट जाने की तैयारी कर रही है। दरअसल एसआई भर्ती 2021 में पेपर खरीद, नकल, डमी अभ्यर्थी बैठाने समेत तमाम मामले सामने आने के बाद एसओजी ने इस कई ट्रेनी थानेदारों को अरेस्ट किया था, लेकिन कहीं ना कहीं एसओजी की कार्रवाई में लूज पोल के चलते आरोपी पक्ष के वकीलों को कोर्ट में स्टैंड होने की जगह मिल गई और 11 थानेदारों को जमानत दिलाने में वे सफल हो गए। जबकि मामले में लगातार गिरफ्तारियों के बाद सीएम भजनलाल ने एसओजी अफसरों की पूरी टीम को बुलाकर उनकी पीठ थपथपाई थी और कहा कि एक भी नकलची बचना नहीं चाहिए। सीएम ने यहां तक कहा कि अभी तो कई बड़े नाम आना बाकी है। राजधानी जयपुर में अंग प्रत्यारोपण में भ्रष्टाचार सामने आने के बाद सील किए एसएमएस के रिकॉर्ड रूम की चाबी एसीबी ने अस्पताल प्रशासन को सौंप दी है। अब अस्पताल प्रशासन एक नई कमेटी बनाकर यहां मौजूद दस्तावेज और अन्य कागजों की जांच करवाएगा। ज्ञात रहे कि अंग प्रत्यारोपण एनओसी जारी करने के लिए अब भी बनी मौजूदा कमेटी ही नियमों को दरकिनार कर बनाई गई थी और इसे भंग करने के आदेश भी गायब थे। तीन वर्ष पहले दोनों को भंग कर एक ही पावरफुल कमेटी बना दी गई। इसके बाद कमेटी की कोई बैठक नहीं हुई और सीधे ही एनओसी जारी होने लगी। अब रिकॉर्ड रूम खुलने के बाद वर्ष 2021 में दो के बजाय एक कमेटी बनाने के आदेश और उसे भंग किए जाने के आदेशों की भी खोजबीन की जाएगी। एसएमएस के अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा ने बताया कि दस्तावेज की जांच व्यक्तिगत कराने की बजाय कमेटी बनाकर करवाएंगे। देश प्रदेश में पिछले कुछ सालों से चुनाव में प्रत्याशियों ने प्रचार के तौर तरीकों में बदलाव आया है। इसमें सोशल मीडिया के उपयोग से विजुअल इम्पैक्ट के जरिए लोगों तक आसानी से पहुंचने और जीत के लिए अपनी इमेज निखारने पर लाखों करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। खुद की आईटी टीम के अलावा पीआर एजेंसियों की सेवाओं के जरिए चुनाव अभियान को थार दी जा रही है। राजस्थान की सभी 25 लोकसभा सीटों पर चुनावी चौसर बिछ चुकी है। प्रत्याशी और पार्टी नेता फील्ड में सक्रियता के साथ ही अपनी बात जनता तक पहुंचाने के लिए विभिन्न social media platform Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, YouTube का सहारा ले रहे हैं। चुनावी रण में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भाजपा, कांग्रेस, तीसरे मोर्चे के नेताओं और निर्दलीय प्रत्याशियों और नेताओं के कार्यकर्ता, समर्थकों और सोशल मीडिया एक्सपर्ट को मैदान में उतार दिया है।
हरियाणा के अंबाला में विदेश भेजने के नाम पर साढ़े तीन लाख रुपए ठग लिए। पुलिस को शिकायत भी सौंपी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। बरड़ा थाना क्षेत्र के गांव सुभरी निवासी रणधीर सिंह ने पूर्व गृह मंत्री अनिल विज के नाम शिकायत सौंपी है, जिसमें कहा गया कि कबूतरबाजी के मामले में कोई कार्रवाई नहीं हुई। शिकायतकर्ता ने बताया कि उसके दोस्त सुनील कुमार ने विदेश जाने के लिए यमुनानगर के गांव जेठानी निवासी अमन सैनी को साढ़े तीन लाख रुपए दिए थे, लेकिन आरोपी एजेंट अमन सैनी ने उसके साथ धोखा किया, न तो वीजा दिया और नकली टिकट दे दी। आरोपी दो साल से लारे लगा रहा है। जब वे पैसे मांगते हैं तो जान से मारने की धमकी देता है। पीड़ित ने चार पाँच माह पहले भी बराड़ा थाने में शिकायत सौंपी थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जयपुर में पति पत्नी के बीच प्रेमी के आने से पारिवारिक कलह का मामला सामने आया है। पति की गैर मौजूदगी में पत्नी प्रेग्नेंट हो गई। इसकी जानकारी मिलने पर पति उसकी जासूसी करने लगा। जासूस बने पति ने पीछा कर पत्नी को प्रेमी के साथ घूमते पकड़ लिया। इस पर पत्नी के प्रेमी ने उसके साथ मारपीट की। जब पति ने समझाया तो पत्नी घर छोड़कर चली गई। इस दौरान अपने साथ लाखों रुपए के गहने भी ले गई। प्रतापनगर थाने में पीड़ित ने बताया कि वह परिवार के साथ काफी समय से यहां रह रहा है। कोविड के दौरान उसकी ड्यूटी दूसरे शहर में लग गई। अप्रैल 2022 से घर आने पर पत्नी झगड़ा करने लगी। अक्टूबर 2023 में घर की अलमारी संभालने पर उसने सोनोग्राफी रिपोर्ट देखी। उसकी गैर मौजूदगी के दौरान पत्नी के प्रेग्नेंट होने का पता चला। फरवरी 2024 में उसके उसकी पत्नी को उसके प्रेमी के साथ घूमते पकड़ लिया तो उसके प्रेमी ने उसे पीटा। पत्नी को समझाया तो वह अलमारी में रखे करीब पाँच लाख रुपए के गहने लेकर चली गई। हरियाणा के पानीपत में उगराखेड़ी गांव के मोड़ पर हथियारबंद बदमाशों ने चार लाख रुपए लूट लिए। बदमाशों ने कार सवार तीन आड़ती भाइयों का रास्ता रोका। इसके बाद एकाएक उनकी गाड़ी खोली और उनके सिर में पिस्टल से वार किया। इसके बाद कार से दो बैग लूट लिए। जब कार सवारों ने बदमाशों का विरोध किया तो उन्होंने एक गोली भी चलाई। गनीमत रही कि गोली उन्हें नहीं लगी और गाड़ी के छत से आर पार हो गई। सूचना मिलते ही सीआईए पुलिस, थाना पुलिस और डीएसपी मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल में जुट गए। जिला बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी आशीष बंसल के पिता कृष्णचंद बंसल ने बताया कि वह मूल रूप से बापौली के रहने वाले हैं। हाल में वह पानीपत के हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में रहते हैं। बापोली में उनकी आड़ती की दुकान है। रोजाना की तरह वह दुकान से रात को अपनी गाड़ी में सवार होकर अपने भाई राजेश और ओम प्रकाश के साथ घर लौट रहे थे। गांव उगराखेड़ी मोड़ के पास चार नकाबपोश बदमाशों ने उनका रास्ता रोककर मारपीट की और गाड़ी से चार लाख से भरे दोनों बैग लूटकर फरार हो गए।
मीन मलमास तेरह अप्रैल को समाप्त हो गया है। इसके साथ मांगलिक कार्य प्रारंभ हो गए हैं। इस दौरान कई सावे रहेंगे, जिसमें बड़ी संख्या में शादियां होंगी। साथ ही नींव मुहूर्त, गृह प्रवेश, मुंडन सहित अन्य मांगलिक कार्य भी किए जा सकेंगे। मलमास समाप्ति के बाद पहला सावा अठारह अप्रैल को होगा। इसके बाद अप्रैल महीने में महज चार सावे इक्कीस, बाईस, तेईस और छब्बीस अप्रैल को हैं। इसी महीने तीस अप्रैल को शुक्र तारा अस्त हो जाएगा। इस कारण सावों में एक बार फिर से ब्रेक लग जाएगा। तारा अस्त होने के कारण इस बार मई और जून में सावे नहीं हैं, क्योंकि शुक्र का उदय सात जुलाई को होगा। उदय होने के बाद तीन दिन तक बाल्यत्व दोष के कारण सावे नहीं होंगे। इसके बाद सत्रह जुलाई को देवशयनी एकादशी से पहले मात्र दो सावे हैं, जो ग्यारह व पंद्रह जुलाई को हैं। इसके बाद अगले चार महीने तक देव शयन के कारण मांगलिक कार्य नहीं होंगे। हरियाणा के फरीदाबाद में पत्नी ने बॉयफ्रेंड के साथ साजिश रचकर पति की हत्या करवा दी। बॉयफ्रेंड ने उसके पति को गोली मार दी थी। यही नहीं, पत्नी ने बॉयफ्रेंड के मोबाइल से वीडियो कॉल के जरिए हत्या की पूरी वारदात देखी, जिसे देखने के बाद उसे तसल्ली हुई कि सच में उसका पति मर गया है। मामले का खुलासा करते हुए पुलिस ने अंजरौंदा गांव में हुए इस मामले में आरोपी महिला, उसके प्रेमी और उसके दो अन्य साथियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। मृतक राजेश निवासी अंजरौंदा के भाई सुनील ने दी रिपोर्ट में बताया था कि उसकी भाभी पूनम और भाई राजेश की तीन बेटियां हैं और आरोपी प्रेमी कोई नहीं बल्कि उनके ही सगे मामा का लड़का महेश था। पुलिस ने मामले की जांच के बाद हत्या में शामिल मुख्य आरोपी महेश, उसके दो दोस्त धर्मेंद्र और महेंद्र निवासी बरसना यूपी और पूनम को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। आरटीई के तहत निजी स्कूलों में निःशुल्क प्रवेश की प्रक्रिया तीन अप्रैल को शुरू हो चुकी है। इस बार नियम बदले हैं। नर्सरी के लिए आयु सीमा तीन साल से अधिक और चार साल से कम और पहली कक्षा में प्रवेश के लिए छः वर्ष या उससे अधिक और सात वर्ष से कम आयु वर्ग के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। ऐसे में चार वर्ष से अधिक और छः वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चे आरटीई पोर्टल पर निजी स्कूलों में निःशुल्क प्रवेश के लिए आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। आवेदन की अंतिम तिथि इक्कीस अप्रैल है। प्रवेश का वरीयता क्रम तय करने के लिए तेईस अप्रैल को लॉटरी निकाली जाएगी। आरटीई में आवेदन करने के लिए पहले उम्र की तारीख इकतीस मार्च थी, लेकिन अब इकतीस जुलाई कर दी गई है। प्रमाण पत्र बनाने में लगता टाइम अब अभिभावकों का आय का खुद का घोषणा पत्र नहीं चलेगा। इसके लिए राजस्व विभाग द्वारा निर्धारित प्रारूप में ही आय प्रमाण पत्र बनवाना होगा। हरियाणा के फतेहाबाद के भूना खंड के दो गांव बीती रात गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठे। एक वारदात गांव गोरखपुर में हुई, जहां शराब ठेके पर हुए विवाद में गोली मारकर युवक की हत्या कर दी गई, जबकि उसका साथी गंभीर रूप से घायल हो गया। उसे अग्रोहा मेडिकल कॉलेज भर्ती करवाया गया है। उधर गांव भट्टू में सरपंच प्रतिनिधि व गांव के पूर्व सरपंच गुट द्वारा फायर कर दिया गया, जिसमें वह घायल हो गया। झगड़े में चोट लगने पर सरपंच प्रतिनिधि का पिता व चचेरा भाई भी घायल हुआ है, जिन्हें हिसार रेफर किया गया है। घटना की सूचना मिलने पर एसपी आस्था मोदी देर रात को दोनों गांवों में मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल की। पुलिस द्वारा दोनों मामलों में छानबीन की जा रही है।